नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 19 से 23 दिसंबर तक। 19 दिसंबर से 23 दिसंबर तक Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र होगा। राज्यपाल ने इसकी मंजूरी दे दी है। साथ ही मानसून सत्र के सत्रावसान की भी अनुमति मिल गई है। बता दें कि मानसून सत्र को दो बार विस्तार दिया गया था और 5 सितंबर और 11 नवंबर को दो विशेष सत्र बुलाए गए थे, जिसमें उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान और ओबीसी आरक्षण के विधेयक को मंजूरी दी गई थी। पिछला मानसून सत्र काफ़ी हंगामेदार रहा था और शीतकालीन सत्र के भी हंगामेदार होने के आसार हैं। बता दें, सत्र में विपक्ष की राजनीति पर बीजेपी के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण ने कहा है कि 18 दिसंबर को विधायक दल की बैठक में रणनीति तैयार होगी, लेकिन बेपटरी हो चुकी सरकार को पटरी पर लाने के लिए सदन में विपक्ष कोई कसर नहीं छोड़ेगी। अगर सदन में हंगामा होता है तो इसके लिए खुद सरकार। Jharkhand में आकाश में बादल छाए रहने के कारण राजधानी Ranchi सहित राज्य के कई जिलों का अधिकतम और न्यूनतम तापमान बढ़ गया है। करीब करीब सभी जिलों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चल रहा है। वहीं अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच गया है। मौसम केंद्र ने पूर्वानुमान किया है कि 14 दिसंबर से आकाश पूरी तरह साफ हो जाएगा। उसके बाद तापमान गिरने लगेगा और एक बार फिर ठंड बढ़ सकती है। न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है। मौसम वैज्ञानिकों ने यह भी कहा है कि Ranchi या आसपास के इलाकों में 15 दिसंबर तक लोगों को सुबह में कोहरा और धुंध का सामना करना पड़ेगा। अधिकतम तापमान में ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा। सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से सात तक की अर्धवार्षिक परीक्षा 9 जनवरी से होगी। राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से सात तक के विद्यार्थियों की अर्धवार्षिक परीक्षा की तिथि में बदलाव किया गया है। अब यह परीक्षा 9 जनवरी से 11 जनवरी तक होगी। बता दें, पहले यह परीक्षा 22 दिसंबर से होनी थी। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने इस बाबत आदेश जारी किया है। आदेश की जानकारी सभी क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक, जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं जिला शिक्षा अधीक्षक को दे दी गई है। बीते 9 दिसंबर को Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिला के अधिकारियों के साथ परीक्षा को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की थी। इसमें सभी क्षेत्रीय संयुक्त निदेशक, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के तहत प्रोत्साहन राशि मिलना शुरू। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना के तहत चयनित विद्यार्थियों को प्रोत्साहन राशि मंगलवार से मिलना शुरू हो गया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जैक में आयोजित कार्यक्रम में बटन दबाकर इसकी ऑनलाइन शुरुआत की है। इस मौके पर जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो सहित जैक के कई पदाधिकारी मौजूद थे। बता दें, मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना के तहत चयनित सभी छात्र छात्राओं को वर्ग नौ से लेकर बारह तक वार्षिक छात्रवृत्ति बारह हजार रुपये मिलेगा। इस वर्ष मेधा छात्रवृत्ति योजना के तहत अड़तीस सौ नवासी को लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2022 में कुल सत्तासी हज़ार सात सौ छत्तीस छात्र छात्राएं शामिल हुए थे। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने ऑनलाइन छात्रवृत्ति राशि जारी करते हुए कहा है कि इससे विद्यार्थियों को आर्थिक सहायता मिलेगी।
Jharkhand में पारसनाथ को पर्यटन स्थल नोटिफाई करने के विरोध में जैनियों का प्रदर्शन। गिरिडीह के पारसनाथ पहाड़ी को पर्यटन स्थल घोषित किए जाने से जैन समाज के लोगों में आक्रोश है। इसके विरोध में कई शहरों में प्रदर्शन किए जा रहे हैं। बता दें, Jharkhand के गिरिडीह जिला अंतर्गत पारसनाथ पहाड़ी को पर्यटन स्थल के तौर पर नोटिफाई किए जाने पर जैन समाज विरोध जता रहा है। पिछले एक हफ्ता में देश के एक दर्जन से भी ज़्यादा शहरों में सरकार के इस फैसले के विरोध में प्रदर्शन हुए हैं। कई जैन मुनियों ने भी सरकार से यह फैसला वापस लेने की मांग की है। पारसनाथ पहाड़ी दुनिया भर के जैन धर्मावलंबियों के बीच सर्वोच्च तीर्थ समेत शिखर के रूप में विख्यात है। जैनियों के चौबीसवें से बीस तीर्थंकरों की निर्वाण भूमि होने से यह उनके लिए पूज्य क्षेत्र है। cm Hemant की चेतावनी, जो काम बीडीओ नहीं करेगा वह वीडियो हाजत में होगा। लोहरदगा के समाहरणालय मैदान में आयोजित खतियानी जोहार यात्रा में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार और भाजपा पर जमकर भड़ास निकाली है। सीएम ने खुद मंच से अधिकारियों को भी चेतावनी दी है। कार्यक्रम में शामिल हजारों ग्रामीणों, जेएमएम और कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सीएम ने कहा है कि खतियानी यात्रा को बल और ताकत देने के लिए जिले भर से आए किसान, ग्रामीण, टाना भगत समेत अन्य को हाथ जोड़कर जोहार कर रहा हूँ। हमारे ऊपर अनगिनत शोषण हुआ, जानवरों से भी बुरा बर्ताव होता रहा, हमारी माँ बहन का शोषण भी होता था। सीएम ने कहा है कि वीर सपूतों ने हमारे आदिवासी समाज से जन्म लिया, जिन्होंने शोषण के विरुद्ध जंग किया। कुछ आदिवासी विपक्षी नेता खुद को आदिवासी बोलने से बच रहे हैं, पर हम गर्व से आदिवासी होने की बात कहते हैं। क्या भगवान बिरसा मुंडा का बेटा चोर हो सकता है, पर ये लोग चोर साबित करने में लगे हैं। बता दें, सीएम ने किसी का नाम लिए बिना कहा है कि यहाँ पर आने वाले लोग बड़े पूंजीपति नहीं हैं, बल्कि ये लोग अपना कमाई कर खाना खाते हैं। आदिवासियों के डीएनए में डर नाम की चीज़ नहीं है। रामगढ़ विधायक ममता देवी समेत तेरह दोषियों को पाँच पाँच साल की सजा। रामगढ़ के इनलैंड पावर गोल कांड मामले में विधायक ममता देवी समेत तेरह लोगों को पाँच पाँच साल की सजा सुनाई गई है। हजारीबाग व्यवहार न्यायालय स्थित एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुनाया। साथ ही दस दस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। मालूम हो कि कोर्ट ने गोली कांड में विधायक ममता देवी समेत तेरह लोगों को दोषी ठहराया था। इसी के तहत मंगलवार को कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। हजारीबाग व्यवहार न्यायालय के एमपी एमएलए विशेष कोर्ट के न्यायाधीश कुमार पवन ने मंगलवार शाम तीन बजकर चालीस मिनट पर फैसला सुनाया है। संजय कुमार मिश्रा होंगे Jharkhand हाई कोर्ट के नए chief justice. Uttarakhand high court के जज संजय कुमार मिश्रा Jharkhand हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस होंगे। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने उनके नाम की अनुशंसा केंद्र सरकार को भेज दी है। बता दें कि Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन उन्नीस दिसंबर को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट की कॉलेजियम ने Jharkhand हाई कोर्ट सहित तीन हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की नियुक्ति की है। फिलहाल केंद्र सरकार से अनुमति मिलने के बाद संजय कुमार मिश्रा को Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ दिलाई जाएगी।
Jharkhand, बंगाल और उड़ीसा के कुर्मी संगठन एकजुट। अनुसूचित जनजाति का दर्जा पाने के लिए तीन राज्यों Jharkhand, बंगाल और उड़ीसा के कुर्मी संगठन एकजुट हो गए हैं। वर्तमान में यह जाति पिछड़ा वर्ग में शामिल हैं। सोमवार को नई दिल्ली में संसद भवन के समक्ष इन्होंने अपनी मांग के समर्थन में जोरदार प्रदर्शन किया। कार्यक्रम में दलीय सीमाएं टूट गई। प्रमुख दलों के जनप्रतिनिधियों ने इसमें अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है। बता दें, तीनों राज्यों के कुर्मी संगठनों को मिलाकर बनी टोटेमिक कुर्मी कुर्मी महतो समाज के बैनर तले बड़ी संख्या में लोगों ने अपनी मांग बुलंद की है। हाथ के बल चलकर 123वें दिन पहुंचे बिच्छू बम। आखिरकार बिच्छू बम बाबा धाम पहुंच ही गए हैं। बता दें, बाबा मंदिर प्रांगण में पहुंचने के बाद वह अपने पैरों पर खड़े हुए। इसके बाद मंदिर प्रांगण में हर हर महादेव और बाबा बैद्यनाथ की जय के जयकारे लगे। बिच्छू बम ने मंदिर प्रांगण में बैठे बैल को केला खिलाया। इनका नाम अशोक गिरी उर्फ मन्नू सोनी उर्फ बिच्छू बम है। उत्तर प्रदेश के बलिया जिला के रहने वाले हैं। रक्षाबंधन के दिन बिच्छू बम ने बाबा धाम के लिए हाथ के बल अपनी यात्रा शुरू की थी। बता दें, उत्तर प्रदेश के बलिया जिला के नाथनगर रसड्ढा निवासी अशोक गिरी उर्फ बिच्छू बम भगवान भोले शंकर के भक्त हैं। Jharkhand के यात्रियों की बढ़ी मुश्किलें, चौपन समेत आठ ट्रेनें उनतीस तक रद्द। Jharkhand के पलामू, लातेहार और गढ़वा से गुजरने वाली कई ट्रेनों को लंबे समय के लिए रद्द कर दिया गया है। कई ट्रेनों के रूट बदले गए हैं। वहीं कुछ ट्रेनों का आंशिक समापन और प्रारंभ भी किया गया है। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि धनबाद मंडल के गढ़वा रोड, तोलरा एवं राजहारा स्टेशनों पर नॉन इंटरकॉलिंग कार्य के मद्देनजर ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया गया है। पीआरओ ने बताया है कि 14 से 29 दिसंबर 2022 के बीच कम से कम आठ ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है। रद्द किए गए ट्रेनों की सूची में Ranchi Chopan express, Chopan Ranchi express, Netaji Subhash Chandra Bose Gomo Chopan और बरकाखाना वाराणसी बरकाखाना स्पेशल का परिचालन रद्द रहेगा। गुमला कोर्ट ने दुष्कर्म के दो अलग अलग मामलों में सात और पंद्रह साल की सजा सुनाई। गुमला के एडीजे चार सह विशेष न्यायाधीश अंजनी अनुज की कोर्ट ने नाबालिग के साथ दुष्कर्म के दोषी पालकोट थाना के बिलिंगबीरा निवासी दिगंबर उर्फ मधु सिंह को सात साल की सजा सुनाई है। वहीं एडीजे वन दुर्गेश चंद्र अवस्थी की कोर्ट ने मंगलवार को शादीशुदा महिला के साथ दुष्कर्म के दोषी बोहाई टोली निवासी सरोज प्रधान को पंद्रह साल की सजा सुनाई है।
खूंटी के पिकनिक स्पॉट में तैनात होंगे सुरक्षा बल। नया साल आने वाला है। इस नए साल में लोग घूमने फिरने ज़्यादा पसंद करते हैं। खूंटी में भी कई पर्यटक स्थल है, जहां लोग नए साल में आनंद उठा सकते हैं। इसको देखते हुए खूंटी एसपी अमन कुमार ने पर्यटन स्थलों पर अतिरिक्त पुलिस बलों की तैनाती का निर्देश सभी थाना प्रभारियों को दिया है। कहा है कि पर्यटकों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए सुरक्षा बलों की तैनाती की जा रही है। खूंटी एसपी कार्यालय सभागार में मंगलवार को क्राइम मीटिंग किया गया, जिसमें एसपी अमन कुमार ने मामलों के निष्पादन की स्थिति की समीक्षा भी की है। विधायक ममता की सजा को Jharkhand हाईकोर्ट में दी जाएगी चुनौती। रामगढ़ के गोला गोलीकांड में विधायक ममता देवी समेत तेरह दोषियों को पाँच पाँच साल की सजा हजारीबाग एमपी एमएलए कोर्ट ने सुनाया है। इस फैसले को Jharkhand हाईकोर्ट में चुनौती दी जाएगी। हजारीबाग जिला कांग्रेस कार्यालय में कार्यकारी अध्यक्ष शहजादा अनवर ने पत्रकारों से बात करते हुए जानकारी दी है। शहजादा अनवर ने आरोप लगाया है कि विधायक ममता देवी को राजनीतिक साजिश के तहत फंसाया गया है। न्यायालय के निर्णय पर कोई टिप्पणी नहीं करेंगे, वही मामले को उच्च न्यायालय में ले जाएंगे। लातेहार में टीचर की मांग को लेकर छात्रों का हंगामा। लातेहार जिला अंतर्गत बरवाडीह प्रखंड स्थित छिपादोहर के प्रोजेक्ट प्लस टू उच्च विद्यालय में मंगलवार को छात्र छात्राओं ने जमकर हंगामा किया। स्कूल में शिक्षकों की कमी को लेकर हंगामा करने के बाद नाराज छात्रों ने स्कूल के मेन गेट पर ताला जड़ दिया। इस दौरान छात्रों ने अपने हाथों में तख्ती लिए जमकर नारा लगाए। स्कूल के मेन गेट पर ताला लगे रहने से मंगलवार को दिन भर पढ़ाई बाधित रही। छात्रा पूजा कुमारी, पुष्पा कुमारी, अफसाना और कमला कुमारी समेत कई छात्र छात्राओं ने बताया कि प्लस टू उच्च विद्यालय में हिंदी और संस्कृत विषय को छोड़ किसी विषय के शिक्षक नहीं हैं। Jharkhand के सोलह हजार गांवों में नए साल में फोर जी का तोहफा। नए साल में Jharkhand के ग्रामीणों को हाई स्पीड इंटरनेट सेवा का तोहफा मिलेगा। जल्द ही राज्य के और 1600 गांवों में फोर जी कनेक्टिविटी उपलब्ध होगी। ये वैसे गांव हैं जहां मोबाइल कनेक्टिविटी नहीं थी। इस पर काम शुरू हो चुका है और अब तक 500 से अधिक जगहों पर बीएसएनएल की ओर से टावर लगाए जा चुके हैं। बीएसएनएल के मुताबिक फोर जी सेचुरेशन प्रोजेक्ट के तहत राज्य के 977 गांवों में नए मोबाइल टावर लगाए जाएंगे। इनमें लगने से 1600 गांव मोबाइल कनेक्टिविटी वाली क्षेत्र में आ जाएंगे। साल 2023 के दिसंबर तक काम पूरा हो जाएगा। देवघर कोर्ट ने मां बेटे को सुनाई सजा। देवघर के अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश नौ सह विशेष न्यायाधीश crime against women's Vijay Kumar Srivastava की अदालत ने दहेज हत्या मामले में पति एवं सास को दोषी पाकर अलग अलग सजा सुनाई गई। दोषी करार दिए गए पति कुमार गौरव को 10 साल और सास बिमला देवी को सात साल की सश्रम सजा सुनाई है। इसके अलावा पति को दस हजार रुपये का जुर्माना लगाया गया है, जिसे अदा नहीं करने पर अलग से छः माह की जेल काटनी होगी।
लोहरदगा गुमला में cm Hemant हुए नाराज। लोहरदगा जिला परिषद परिसर में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लोहरदगा एवं गुमला जिले की योजनाओं की प्रगति की समीक्षा की। सरकारी कामकाज की समीक्षा के बाद सीएम ने कहा है कि सरकारी काम कुछ अच्छा और कुछ खराब हुआ है। संतोषजनक काम नहीं पाए जाने पर सीएम ने नाराज भी दिखे। सीएम श्री सोरेन 13 दिसंबर 2022 को लोहरदगा जिला परिषद में राज्य स्तरीय और लोहरदगा एवं गुमला जिले के प्रशासनिक एवं पुलिस पदाधिकारियों के साथ लंबी समीक्षा बैठक की। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि बैठक में बातों तो बहुत हुई, कुछ अच्छी और कुछ खराब भी। जो कमियां पाई गई है उन्हें ठीक करने का निर्देश अधिकारियों को दिया गया है। सरकार करेगी हर जरूरतमंद की मदद। मुख्यमंत्री cm Hemant सोरेन ने कहा है कि नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज रद्द किया, अब वहां खेती बाड़ी होगी। वन अधिकार अधिनियम में बदलाव हुआ तो आदिवासियों के हित के विपरीत है। इसके लिए प्रधानमंत्री से पत्राचार किया है। बच्चियां पढ़ती रहे, हम सहयोग करें, इस राज्य को अपने हाथों से संवारेंगे। बाहर जाने वाले श्रम विभाग में रजिस्ट्रेशन करा कर जाए ताकि किसी आपात स्थिति में मजदूर को लाभ मिल सके। हमारे सामने कुछ ऐसी बात आती है जिसमें कुपोषण के शिकार बच्चे और महिलाएं होती हैं। अब हमारे बच्चे और महिलाएं कमज़ोर क्यों हो रही है? ये इसलिए हो रहा है क्योंकि पूर्व की बातों को अमल नहीं करते। अब हम राशन कार्ड पर जिंदा रहते हैं, इसलिए पूर्व की योजना को लेकर पशुधन योजना शुरू किया है। हड़िया दारू फेंकिए और सरकार की योजना को लेकर माथा पर लेकर जाइए और खुशहाल रहिए। सरकार हर तरह के ज़रूरतमंदों को मदद करेगी, इसलिए हड़िया दारू छोड़िए और सरकार की योजना का लाभ लीजिए। ऊर्जा संरक्षण पर छात्राओं को किया गया जागरूक। ऊर्जा संरक्षण सप्ताह के तहत ऊर्जा संरक्षण का महत्व विषय पर निबंधन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर शमसुन निहार ने की। डॉक्टर निहार ने कहा है कि हम ऊर्जा का उपयोग उसके उत्पादन करने से ज़्यादा तेज़ी से करते हैं। कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस सबसे अधिक उपयोग में आने वाले हैं, जिनका वर्तमान स्वरूप हजारों वर्षों के बाद विकसित हुआ है। ऊर्जा संसाधन सीमित है। भारत में दुनिया की आबादी 16 प्रतिशत है और दुनिया के ऊर्जा संसाधनों का लगभग एक प्रतिशत भाग पाया जाता है। ऊर्जा विभाग के अधिकारी अखिलेश गौतम ने कहा है कि अधिकतर ऊर्जा स्रोत को न तो पुनः उपयोग में लाया जा सकता है और न नवीकृत किया जा सकता है। गैर अक्षय ऊर्जा स्रोतों का ईंधन उपयोग में हिस्सा 80 प्रतिशत है। इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि अगले 40 वर्षों में हमारे ऊर्जा के सभी स्रोत समाप्त हो सकते हैं। नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म में दो युवकों को अंतिम सांस तक जेल। पोक्सो मामले में विशेष न्यायाधीश आसिफ इकबाल की अदालत ने मंगलवार को नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म करने के मामले में दोषी अभियुक्त सुभाष मुंडा एवं डेविड होरो को अंतिम सांस तक जेल में रहने की सजा सुनाई है। साथ ही दोनों पर दस दस हजार रुपये का जुर्माना लगाया गया है। जुर्माने की राशि जमा नहीं करने पर दोनों को अतिरिक्त छः महीने जेल की सजा काटनी होगी।
वहीं मामले के तीसरे अभियुक्त प्रेम कच्छप को दुष्कर्म के प्रयास में दोषी पाकर पाँच साल की कैद की सजा सुनाई। अदालत ने इन्हें पाँच दिसंबर को दोषी ठहराया था। कांग्रेस अनुशासन समिति का अल्टीमेटम। Jharkhand कांग्रेस अनुशासन समिति ने पार्टी नेताओं द्वारा दिए जा रहे अनर्गल बयान पर नाराजगी जताते हुए कहा है कि पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल बड़े से बड़े नेताओं के विरुद्ध कार्रवाई की जा सकती है। मंगलवार को कांग्रेस भवन में अनुशासन समिति के अध्यक्ष विजेंद्र प्रसाद सिंह के नेतृत्व में बैठक हुई, जिसमें समिति के सदस्य अनादि ब्रह्मम, शमशेर आलम, अमोल नीरज खलखो, कालीचरण मुंडा आदि मौजूद थे। बैठक में समिति के अध्यक्ष द्वारा सर्वप्रथम कांग्रेस भवन में हुए पुतला दहन की निंदा की गई और हिदायत दी गई कि आगे से ऐसे मामलों में जो भी संलिप्त पाए जाएंगे उन पर पार्टी नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। प्रमोद मिश्रा को ईडी ने दोबारा भेजा समन। Jharkhand पुलिस के डीएसपी प्रमोद मिश्रा को ईडी ने दोबारा समन जारी कर 15 दिसंबर को जोनल कार्यालय में दिन के 11 बजे हाजिर होने का निर्देश दिया है। इससे पहले प्रमोद मिश्रा ने सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी में जाने का हवाला देते हुए ईडी के समक्ष हाजिर नहीं होने की बात कही थी। मंगलवार की शाम ईडी ने डीएसपी प्रमोद मिश्रा का नोटिस पुलिस मुख्यालय भेज दिया है। प्रमोद मिश्रा को 15 दिसंबर की सुबह 11 बजे Ranchi के ईडी कार्यालय में उपस्थित होने को कहा गया है। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 मामला। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामले में राज्य सरकार बड़ा फैसला लेने जा रही है। बुधवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में प्रस्ताव लाने की तैयारी है। संभावना यह जताई जा रही है कि सरकार सुप्रीम कोर्ट के रुख को देखते हुए 2016 से चल रही इस नियुक्ति में पदों की संख्या और प्रक्रिया में बदलाव लाएगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जानकारी देते हुए कहा है कि सोनी कुमारी और अन्य के मामले में पिछले दिनों मुख्य सचिव को सुप्रीम कोर्ट में हाजिर होना पड़ा था। राज्य सरकार इस विज्ञापन को लेकर जारी नियुक्ति पर गंभीर है और कैबिनेट में विचारोपरांत फैसला लेगी। जी ट्वेंटी को लेकर Jharkhand पुलिस तैयार। विश्व के विकासशील और विकसित देशों के जी ट्वेंटी संगठन की कुछ महत्वपूर्ण बैठक अगले वर्ष Jharkhand की राजधानी Ranchi में होनी है। इस बैठक को लेकर Jharkhand पुलिस अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगी हुई है। मंगलवार को भी पुलिस मुख्यालय में जी ट्वेंटी मीटिंग को लेकर महत्वपूर्ण बैठक की गई, जिसमें आने वाले मेहमानों की सुरक्षा को लेकर रणनीति तैयार की गई है। बता दें, दुनिया के विकासशील और विकसित देशों का संगठन जी ट्वेंटी की बैठक 16 और 17 फरवरी और 16 और 17 मार्च 2023 को राजधानी Ranchi में होना है। बैठक के लिए दरभंगा हाउस स्थित कोल इंडिया के कॉन्फ्रेंस हॉल को चुना गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.